नमस्कार, आप देख रहे हैं CWB Hindi news.
पीएम मोदी के खिलाफ गुरनाम चढूनी का बयान, बोले ऐसा करके पंजाब चुनाव में लाभ लेना चाहते हैं प्रधानमंत्री, किसान हर सीट पर कड़ी टक्कर देंगे। Haryana के करनाल जिले के दरड़ गांव में भारतीय किसान यूनियन नेता गुरनाम सिंह चढूनी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सुरक्षा मामले को ड्रामा बताया। उन्होंने कहा कि ऐसा करके वे पंजाब चुनाव में लाभ लेना चाहते हैं। पंजाब चुनाव में किसानों के चुनाव लड़ने और Haryana में पंचायत चुनाव पर भी अपनी प्रतिक्रिया दी। Haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने centre for monitoring Indian economy की रिपोर्ट के आधार पर राज्य में 34% बेरोजगारी दर के बारे में राजनीतिक बयानबाजी करने के लिए कांग्रेस पर निशाना साधते हुए कहा कि Haryana में वास्तविक बेरोजगारी दर केवल 6.1% है। सीएम मनोहर लाल ने रिपोर्ट को निराधार और झूठ का पुलिंदा बताते हुए स्पष्ट किया कि Haryana में पिछले तीन साल से परिवार पहचान पत्र कार्यक्रम लागू किया जा रहा है। इसके तहत करीब अठानवे फीसदी परिवारों का पंजीकरण हो चुका है। इस आंकड़े में अठारह साल से अट्ठावन साल की आयु वर्ग के एक करोड़ बहत्तर लाख छियानवे हजार व्यक्ति हैं, जिनमें से दस लाख उनसठ हजार पाँच सौ तीन व्यक्तियों ने स्वयं को बेरोजगार घोषित किया है। इस आंकड़े के आधार पर यदि बेरोजगारी दर को मापा जाए तो Haryana में मात्र छह दशमलव एक प्रतिशत बेरोजगारी दर है, लेकिन कांग्रेस को भ्रम फैलाने की आदत है और वे चौंतीस प्रतिशत बेरोजगारी दर के गलत आंकड़े पर बेवजह राजनीतिक बयानबाजी कर रही है। उन्होंने कहा कि जब लोग ही स्वयं को बेरोजगार नहीं मान रहे तो कांग्रेस किस आधार पर प्रदेश में अधिक बेरोजगारी दर का ढिंडोरा पीट रही है। Haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने शुक्रवार को माता मनसा देवी मंदिर में माथा टेका। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने पीएम नरेंद्र मोदी की दीर्घायु एवं अच्छे स्वास्थ्य की कामना की। सीएम मनोहर लाल, विधानसभा अध्यक्ष ज्ञानचंद गुप्ता समेत तमाम भाजपा नेताओं ने हवन भी किया। इस दौरान माता मनसा देवी मंदिर में महामृत्युंजय जाप भी किया गया। मनोहर लाल ने कहा कि दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र के प्रधानमंत्री के साथ में पंजाब में जो हुआ वह निंदनीय है, किसी भी सूरत में इसे स्वीकार नहीं किया जा सकता। उन्होंने पंजाब में वर्तमान सरकार को बर्खास्त करने की मांग की। सीएम ने कहा कि राष्ट्रपति शासन लगाने के बाद ही वहां विधानसभा के चुनाव संपन्न कराए जाएं। नरेंद्र मोदी देश के अब तक के सबसे लोकप्रिय प्रधानमंत्री हैं। पीएम ने अनुच्छेद 370 और राम मंदिर जैसे मुद्दे बेहद शांतिपूर्ण हल किए हैं। मैंने माता मनसा देवी मंदिर में जाकर पूजा अर्चना की है और प्रधानमंत्री की दीर्घायु की कामना की है। Haryana भाजपा के नेताओं ने राज्यपाल को एक ज्ञापन भी सौंपा है। देश में कोरोना के बढ़ते मामलों की रफ्तार को देखते हुए Haryana के स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज पूरे एक्शन मोड में आ गए हैं और स्वयं फील्ड में जाकर स्वास्थ्य सेवाओं का जायजा ले रहे हैं ताकि आने वाले दिनों में कोरोना के मरीजों को स्वास्थ्य सेवाओं संबंधी किसी भी प्रकार से दिक्कत का सामना न करना पड़े। इसी दिशा में Haryana के स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज ने पंचकुला के नागरिक अस्पताल में औचक निरीक्षण किया और वहां स्थापित किए गए पीएसए ऑक्सीजन प्लांट की कार्यप्रणाली की जाँच की तथा साथ ही अस्पताल में स्वास्थ्य सेवाओं का जायजा भी लिया। स्वास्थ्य मंत्री श्री अनिल विज ने कहा कि पंचकुला में प्रदेश की दूसरी जीनोम सीक्वेंसिंग लैब स्थापित की जाएगी। उन्होंने बताया कि पंचकुला में लैब बनने से प्रदेश के दोनों छोर पर एक एक लैब होगी। इससे पहले रोहतक में एक लैब स्थापित की जा चुकी है। उन्होंने कहा कि ऑक्सीजन के मामले में Haryana लगभग आत्मनिर्भर हो गया है। इसके अलावा वेंटिलेटर, ऑक्सीजन कंसंट्रेटर एवं अन्य उपकरण भी पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध है।
बीपीएल व ईडब्ल्यूएस विद्यार्थियों के लिए खुशखबरी, शुल्क प्रतिपूर्ति राशि में दो सौ रुपए की वृद्धि, आवेदन के लिए पोर्टल फिर से खुला। Haryana के शिक्षा मंत्री कंवरपाल ने कहा है कि बीपीएल व ईडब्ल्यूएस विद्यार्थियों के शुल्क की प्रतिपूर्ति हेतु यदि किसी कारणवश कोई निजी विद्यालय अभी तक ऑनलाइन क्लेम नहीं कर पाया है तो उनके लिए विभाग द्वारा छह जनवरी दो हज़ार बाईस से पोर्टल पुनः खोल दिया गया है। इसके अलावा वर्तमान सत्र दो हज़ार इक्कीस बाईस में दी जाने वाली प्रतिपूर्ति राशि में भी दो सौ रुपए का इजाफा किया गया है। उल्लेखनीय है कि शिक्षा का अधिकार अधिनियम के तहत एक सौ चौंतीस के तहत मान्यता प्राप्त निजी विद्यालयों में दूसरी से आठवीं कक्षा में शिक्षा ग्रहण कर रहे बीपीएल ईडब्ल्यूएस विद्यार्थियों के शुल्क की प्रतिपूर्ति विद्यालयों को प्रदेश सरकार के द्वारा की जाती है। कंवरपाल ने बताया कि जिला मौलिक शिक्षा अधिकारियों को निर्देश दिए गए हैं कि वे इस संबंध में अपने अधिकार क्षेत्र में आने वाले निजी स्कूलों के क्लेम शीघ्रता से भिजवाएं ताकि पुष्टि उपरांत उनके शुल्क की प्रतिपूर्ति विभाग द्वारा शीघ्रता शीघ्र की जा सके। उन्होंने बताया कि कुछ ऐसे विद्यालय भी हैं जिनके पुराने क्लेम वर्ष दो हजार पंद्रह सोलह से लंबित है, उनके लिए विभाग द्वारा अलग से पोर्टल तैयार कराया जा रहा है और ऐसे केस विभाग द्वारा शीघ्र ही मांगे जाएंगे। सरकारी स्कूलों के बच्चे समझेंगे ब्रह्मांड का रहस्य। भिवानी जिले के दो स्कूलों में बन रहे हैं एस्ट्रोनॉमी लैब। अब सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चे भी ब्रह्मांड का रहस्य जानेंगे। इसके लिए जिला प्रशासन ने एक बड़ी महत्वाकांक्षी योजना तैयार की है। योजना के तहत जिला मुख्यालय पर राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक स्कूल तथा कस्बा भवानीखेड़ा के राजकीय मॉडल संस्कृति वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय में एस्ट्रोनॉमी लैब तैयार करवाई जा रही है। यह लैब जल्द ही बनकर तैयार हो जाएगी, जिसके बाद यह पढ़ने वाले बच्चे स्पेस साइंस की जानकारी हासिल करेंगे। जिला प्रशासन द्वारा भिवानी के बच्चों के लिए ऐसी योजना बनाई गई है ताकि गरीब से गरीब घर का बच्चा भी ब्रह्मांड के रहस्य के बारे में जानकारी हासिल कर सके, जिससे उसकी नॉलेज बढ़े और जीवन में नई ऊंचाइयां छू सके। भारत के मैदानी राज्यों पर लगातार बारिश का दौर जारी है। उत्तर पर्वतीय क्षेत्रों पर भारी मात्रा में हिमपात होने की वजह से मैदानी राज्यों में बर्फीली ठंडी हवाओं के तीखे तेवरों का प्रभाव जारी है। एक नया सशक्त वेस्टर्न डिस्टर्बेंस भारत में उत्तरी पर्वतीय क्षेत्रों में प्रवेश करेगा और इस सशक्त मौसम प्रणाली की वजह से पूर्वी पाकिस्तान के भावलपुर और पश्चिमी राजस्थान के ऊपर एक प्रेरित साइक्लोनिक सर्कुलेशन बनने जा रहा है, जिससे अरब सागर से प्रचुर मात्रा में नमी प्राप्त होगी और पछुआ पवनों का मिलन दक्षिण पूर्वी नमी वाली पवनों से होगा, जिसकी वजह से पर्वतीय क्षेत्रों पर भारी मात्रा में हिमपात और उत्तरी मैदानी राज्यों जैसे कि पंजाब, Haryana, राजस्थान, एनसीआर, दिल्ली, पश्चिम उत्तर प्रदेश में जबरदस्त बारिश होने की एवं सीमित स्थानों पर ओलावृष्टि होने की पूरी संभावनाएं बन रही हैं। Haryana में 8 जनवरी को सुबह भिवानी, लोहारू, महेंद्रगढ़, नारनौल, रोहतक, झज्जर व रेवाड़ी और बाद में करनाल, सोनीपत, पानीपत, गुरुग्राम, फरीदाबाद, पलवल, सोहना, तावड़ू और एनसीआर दिल्ली पर इस मौसम प्रणाली से हल्की से लेकर मध्यम बारिश की गतिविधियों की संभावना बन रही है। 8 जनवरी को बारिश की गतिविधियों में थोड़ी तेजी मिलेगी, जिसकी वजह से कहीं कहीं मूसलाधार बारिश गरज और चमक के साथ होने की और एक दो स्थानों पर ओलावृष्टि भी होने की प्रबल संभावनाएं बन रही है। यह बारिश किसानों की फसलों के लिए अमृत तुल्य प्रभाव डालेगी। Haryana में हल्की और सामान्य बारिश होने पर किसान भाइयों में खुशी की लहर दौड़ गई है।
Haryana विद्यालय शिक्षा बोर्ड द्वारा 18 व 19 दिसंबर को आयोजित करवाई गई Haryana अध्यापक पात्रता परीक्षा 2021 के अभ्यर्थी 7 जनवरी से ओएमआर शीट ऑनलाइन डाउनलोड कर सकते हैं। यह जानकारी देते हुए Haryana विद्यालय शिक्षा बोर्ड के अध्यक्ष डॉक्टर जगबीर सिंह एवं सचिव कृष्ण कुमार ने बताया कि जो अभ्यर्थी Haryana अध्यापक पात्रता परीक्षा यानी एस्टेट के लेवल वन पीआरटी, लेवल टू टीजीटी व लेवल थ्री पीजीटी की ओएमआर की छायाप्रति प्राप्त करना चाहते हैं, वे निर्धारित शुल्क यानी सौ रुपए ऑनलाइन जमा कराकर आठ जनवरी यानी आज से साठ दिनों तक बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। एस्टेट परीक्षा 18 व 19 दिसंबर 2021 को प्रदेश भर में ली गई थी। Haryana में गरीब बच्चों की फ्री पढ़ाई पर सरकार का बड़ा फैसला, प्रदेश भर में 500 संस्कृति मॉडल स्कूल खुलेंगे। Haryana के गरीब परिवारों के बच्चों के एडमिशन में आनाकानी कर रहे प्राइवेट स्कूल संचालकों के लिए राज्य सरकार ने एक बड़ा फैसला लिया है। मुफ्त पढ़ाई के एवज में स्कूलों को दी जाने वाली मासिक फीस में सरकार ने बढ़ोतरी की है। यह बढ़ोतरी शहरों और गाँव के सभी प्राइवेट स्कूलों और सभी कक्षाओं पर लागू होगी। सीएम मनोहर लाल खट्टर ने शुक्रवार को चंडीगढ़ में मासिक फीस में दो सौ रुपए की बढ़ोतरी की घोषणा की। प्राइवेट स्कूल संचालकों की मांग को मानते हुए सीएम ने फीस में दो सौ रुपए की बढ़ोतरी का ऐलान किया है। ग्रामीण एरिया में स्थित प्राइवेट स्कूलों में पहली से पांचवीं तक के विद्यार्थियों के लिए सरकार स्कूल संचालकों को तीन सौ रुपए तथा इससे ऊपर की कक्षाओं के लिए पाँच सौ रुपए मासिक देती थी। अब बढ़कर फीस क्रम से पाँच सौ और सात सौ रुपए मासिक होगी। सीएम ने कहा कि नियम एक सौ चौंतीस को लेकर आ रही समस्या का स्थायी समाधान भी सरकार करेगी। अभी तक राज्य में एक सौ अड़तीस संस्कृति मॉडल स्कूल स्थापित किए जा चुके हैं। अब सरकार ऐसे ही पाँच सौ और स्कूल खोलेगी। ये सभी स्कूल सीबीएसई से संबद्ध होंगे और इनमें पहले से ही अंग्रेजी माध्यम में पढ़ाई होगी। बेअदबी मामले में पंजाब एवं Haryana हाईकोर्ट के आदेशों के बाद एसआईटी डेरा सच्चा सौदा प्रमुख गुरमीत राम रहीम से सुनारिया जेल में जाकर पूछताछ कर चुकी है, जिसमें राम रहीम ने सहयोग नहीं दिया है। सही जांच के लिए डेरा प्रमुख को हिरासत में लेकर पूछताछ करना जरूरी है। यह दलील पंजाब एवं Haryana हाईकोर्ट में पंजाब पुलिस की एसआईटी की तरफ से रखी गई थी। इस मामले पर सुनवाई हुई। पंजाब के एजी दीपेंद्र सिंह पटवालिया ने हाईकोर्ट में कहा कि हम राम रहीम को ले जाने के लिए साढ़े तीन हजार पुलिस वाले लगा देंगे। एजी ने कहा कि राम रहीम को हम हेलीकॉप्टर से ले जाएंगे। इस पर कोर्ट ने पूछा कि राम रहीम वीवीआईपी है या फिर प्राइम मिनिस्टर से ऊपर। कोर्ट ने कहा कि अगर आपको पूछताछ करनी है तो जेल में जाकर कर सकते हैं। इस मामले पर अगली सुनवाई अब 21 अप्रैल को होगी। बेअदबी मामले में पंजाब पुलिस की एसआईटी राम रहीम से पूछताछ करना चाहती है। राम रहीम ने प्रोटेक्शन वारंट के खिलाफ हाईकोर्ट में याचिका दाखिल की थी और इसे रद्द करने की मांग की थी। इसके बाद हाईकोर्ट ने रोहतक के सुनारिया जेल में ही राम रहीम से पूछताछ करने की इजाजत दी थी। देश के दूसरे नंबर के सरकारी बैंक यानी पंजाब नेशनल बैंक पीएनबी ने तमाम सेवाओं पर चार्ज बढ़ा दिया है। अब शहरी इलाकों के ग्राहकों को अपने खाते में कम से कम बैलेंस दस हजार रुपए रखना होगा। पंजाब नेशनल बैंक ने अपनी वेबसाइट पर इस बात की जानकारी दी है। इसमें कहा गया है कि तमाम चार्जेस पंद्रह जनवरी से लागू होंगे। इसके मुताबिक तिमाही आधार पर औसत बैलेंस शहरी इलाकों में दस हजार रुपए का होगा। अब तक यह पांच हजार रुपए होता था। अगर दस हजार रुपए से कम बैलेंस रहा तो छह सौ रुपए का चार्ज लगेगा। अभी तक यह चार्ज तीन सौ रुपए हुआ करता था।
बैंक ने बताया कि कम से कम बैलेंस पर ग्रामीण और सेमी अर्बन इलाकों के अकाउंट्स में यह चार्ज चार सौ रुपये होगा, जो पहले दो सौ रुपये हुआ करता था। यह सभी चार्ज तिमाही आधार पर लिए जाएंगे। हालांकि बैंक ने ग्रामीण और अर्बन इलाकों से कम से कम बैलेंस की सीमा को एक हजार रुपये ही रखा है, इसमें कोई बदलाव नहीं किया गया है। पैंतीसवें सूरजकुंड इंटरनेशनल क्राफ्ट मेला को लेकर बड़ा निर्णय, कोविड महामारी की रोकथाम के लिए एडवाइजरी जारी। Haryana सरकार ने 4 फरवरी से 20 फरवरी 2022 तक प्रस्तावित 35वें सूरजकुंड इंटरनेशनल क्राफ्ट मेला 2022 की तिथियों को पुनर्निर्धारित करने का निर्णय लिया है। एक सरकारी प्रवक्ता ने इस बारे में जानकारी देते हुए बताया कि राज्य सरकार ने देश में नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के बढ़ते प्रसार के मद्देनजर फिलहाल ये निर्णय लिया गया है। मेला की नई तिथि की घोषणा बाद में महामारी की परिस्थिति को देखकर तय की जाएगी। उन्होंने बताया कि फरवरी में कोविड नाइन्टीन के बढ़ने की संभावनाओं को देखते हुए ये निर्णय लिया गया है कि नागरिकों की सुरक्षा करना सरकार की प्राथमिकता है। ऐसे में पैंतीसवां सूरजकुंड इंटरनेशनल क्राफ्ट मेला 2022 को बाद में लगाया जाएगा। नीट पीजी में आरक्षण पर सुप्रीम कोर्ट का आदेश, ओबीसी का 27 परसेंट और ईडब्ल्यूएस का 10 परसेंट आरक्षण बरकरार, पचास हजार एमबीबीएस डॉक्टरों की भर्ती का रास्ता साफ। नीट पीजी में आरक्षण को लेकर चले आ रहे विवाद पर आखिरकार सुप्रीम कोर्ट ने शुक्रवार को फैसला दे दिया है। कोर्ट ने ईडब्ल्यूएस यानी आर्थिक रूप से कमजोर तबका के 10 परसेंट और ओबीसी के 27 परसेंट कोटे को बरकरार रखा है। इसके साथ ही कोर्ट ने यूजी और पीजी कोर्सेज के लिए काउंसलिंग को तुरंत शुरू करने को कहा है। इस साल काउंसलिंग में ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के छात्रों की पहचान के लिए आठ लाख रुपए इनकम का क्राइटेरिया मानने की अनुमति दी है। ईडब्ल्यूएस रिजर्वेशन और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में कौन आएगा, इसकी पहचान के लिए मार्च के तीसरे हफ्ते में सुनवाई रखी गई है। एडमिशन को लेकर अंतिम निर्णय सुप्रीम कोर्ट का रहेगा। कोर्ट के मुताबिक इस साल पुराने नियमों के आधार पर ही एडमिशन दिए जाएंगे। दुनिया भर में 24 घंटे में 25 लाख केस, अमेरिका में सबसे ज्यादा यानी सात लाख इक्यावन हजार मरीज। बढ़ते संक्रमण के कारण 2200 से ज्यादा फ्लाइट कैंसिल। ओमिक्रॉन वेरिएंट की वजह से दुनिया भर में कोरोना के मामलों में तेजी से बढ़ोतरी हो रही है। पिछले 24 घंटों के दौरान दुनिया के छह देशों में एक लाख से ज्यादा कोरोना केस दर्ज किए गए हैं। वहीं बीते दिन पूरी दुनिया में चौबीस लाख सत्तानवे हजार एक सौ चौवन नए कोरोना संक्रमित मिले हैं। अमेरिका में दुनिया में सबसे ज्यादा सात लाख इक्यावन हजार कोरोना केस दर्ज किए गए हैं। अमेरिका में संक्रमण के बढ़ते मामलों के बीच शुक्रवार को दो हजार दो सौ से ज्यादा फ्लाइट कैंसिल कर दी गई है। इसके अलावा फ्रांस में दो लाख इकसठ हजार, इटली में दो लाख उन्नीस हजार, ब्रिटेन में एक लाख उन्यासी हजार, भारत में एक लाख चौदह हजार और अर्जेंटीना में एक लाख नौ हजार कोरोना के केस मिले हैं। कोरोना की वजह से दुनिया भर में अब तक चौवन लाख नवासी हजार से ज्यादा लोगों की जान जा चुकी है। वहीं डब्ल्यू एच ओ चीफ की चेतावनी, जानलेवा है ओमिक्रॉन, इसे हल्के में न लें। पिछले वेरिएंट की तरह ही ओमिक्रॉन लोगों को अस्पताल में भर्ती कर रहा है और जान भी ले रहा है।
चौबीस घंटे में एक लाख सैंतीस हजार से ज्यादा नए मामले, तीन सौ चौवालीस के मौत। महाराष्ट्र में चालीस हजार नौ सौ पच्चीस तो वहीं दिल्ली में सत्रह हजार तीन सौ पैंतीस पॉजिटिव मिले। देश भर में एक लाख सैंतीस हजार चौबीस केस सामने आए हैं। इससे पहले गुरुवार को भी एक लाख सत्रह हजार चौरानवे नए मामले दर्ज किए गए थे। शुक्रवार को तीन सौ चौवालीस लोगों की मौत हो गई है। इसी के साथ उनतालीस हजार पाँच सौ अस्सी लोग ठीक भी हुए हैं। एक्टिव केसों का आंकड़ा चार लाख बासठ हजार छह सौ तेरह पहुंच गया है। उधर देश में महाराष्ट्र में एक बार फिर से सबसे ज्यादा मामले दर्ज किए गए हैं। राज्य में कोरोना के चालीस हजार नौ सौ पच्चीस नए मरीज मिले हैं। बीस लोगों की मौत भी हुई है, जबकि चौदह हजार दो सौ छप्पन लोग रिकवर हुए हैं। एक्टिव केस बढ़कर एक लाख इकतालीस हजार चार सौ बानवे पहुंच गए हैं। यहाँ ओमिक्रॉन के भी मामले बढ़कर आठ सौ छिहत्तर पहुंच गए हैं। इनमें से चार सौ पैंतीस लोग ठीक हो चुके हैं। दिल्ली में सत्रह हजार तीन सौ पैंतीस नए केस सामने आए हैं। वहीं नौ लोगों की मौत हुई है और एक्टिव केस बढ़कर उनतालीस हजार आठ सौ तिहत्तर पहुंच गए हैं।